Hello good evening dear students, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी लोग ठीक हो, तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। गाइज आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम लोग जीके और जीएस के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा वीवीआई है, तो आप सभी को ये वीडियो जो है अंत तक देखना है। और यदि आप लोग इस चैनल पर पहली बार हो तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। ठीक है गाइस, चलिए जल्दी से लाइव आ जाइए। जो जो स्टूडेंट लाइव आ गए हैं आप लोग इस वीडियो को आगे शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड दोस्तों के साथ, ताकि वो लोग भी लाइव आ जाएं और ये आज की क्लास स्टार्ट की जाए। चलिए गाइस, पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, who is competent to amend fundamental rights, यानी मौलिक अधिकारों में संशोधन करने के लिए कौन सक्षम है? बताइए, राष्ट्रपति, लोकसभा, सर्वोच्च न्यायालय या संसद? जल्दी से सभी विद्यार्थी इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। मौलिक अधिकारों में संशोधन करने के लिए कौन सक्षम है, जल्दी से बता दीजिए। तो वेरी गुड, यानी जिन भी विद्यार्थी ने आंसर ऑप्शन डी किया है वो सही है। यानी मौलिक अधिकारों में संसद करने के लिए कौन सक्षम है, तो संसद। ठीक है, अब देखिए यहाँ से पूछ लेता है आपसे डायरेक्टली मौलिक अधिकार से रिलेटेड कि संविधान के कौन से भाग में मौलिक अधिकारों का प्रावधान किया गया है। क्या आप लोग बता सकते हैं कौन सा भाग है जिसमें मौलिक अधिकारों का प्रावधान किया गया है? जल्दी से बताइए। क्वेश्चन है, संविधान के कौन से भाग में मौलिक अधिकारों मौलिक अधिकारों का प्रावधान किया गया है, किस भाग में किया गया है जी? तो वेरी गुड, किस भाग में किया है? तो भाग थ्री में किया गया है। ठीक है, भाग थ्री में मौलिक अधिकारों का प्रावधान किया गया है। किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक के बीच में। ठीक है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक के बीच में मौलिक अधिकारों का प्रावधान किया गया है, किसमें? संविधान में। ठीक है, अब एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछ लेता है कि मौलिक अधिकार यानी फंडामेंटल राइट जो है वो किस देश से लिया गया है, जल्दी से बताइए। मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया है, जल्दी से सभी बच्चे बताएं। मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया है, फंडामेंटल राइट किस देश से लिया गया है? तो वेरी गुड, किस देश से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है। ठीक है, ये क्वेश्चंस वीवीआई है, ये सब आप लोग याद कर लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं राष्ट्रपति की। तो राष्ट्रपति बनने के लिए जो न्यूनतम आयु है वो कितनी वर्ष होती है? तो पैंतीस वर्ष होती है। ठीक है, इसी तरह अगर बात करूं मैं लोकसभा, तो लोकसभा का सदस्य बनने के लिए जो न्यूनतम आयु है कितनी वर्ष होनी चाहिए? तो पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। और राज्यसभा का सदस्य बनना हो तो न्यूनतम आयु कितनी वर्ष होनी चाहिए, या ये आप लोग बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइए। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए जो न्यूनतम आयु है कितनी वर्ष होनी चाहिए?
तो वेरी गुड, कितनी वर्ष होनी चाहिए? तो 30 वर्ष, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछ लेता है कि राज्यसभा का सभापति कौन होता है? राज्यसभा का सभापति कौन होता है? जल्दी से सभी सभी विद्यार्थी बताएं, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो जी कौन होता है? उपराष्ट्रपति ही होते हैं, ठीक है, उपराष्ट्रपति ही होते हैं, समझ गए ना। तो देखिए इस क्वेश्चन से इतने फैक्ट्स बन सकते थे जो मैंने आप लोगों को बताया, तो आप लोग इस चीज़ को याद रखना। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए सेकंड क्वेश्चन जल्दी देखिए और आंसर बताइए। क्वेश्चन है the temple located in Mahabalipuram is related, यानी महाबलीपुरम में स्थित मंदिर संबंधित है, किस वंश से वो मंदिर संबंधित है आपको यही बताना है। पहला ऑप्शन है काकतीय वंश, दूसरा ऑप्शन है चोल वंश, तीसरा ऑप्शन है पल्लव वंश से, चौथा ऑप्शन है गुप्त वंश से। जल्दी से सभी स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर दें। महाबलीपुरम में जो मंदिर है वो किस वंश से संबंधित है जी, यही आपको बताना है, तो जल्दी से बताइए। तो वेरी गुड, यानी इसका आंसर जो है जिन भी विद्यार्थियों ने ऑप्शन सी दिया है वो सही है। तो किस वंश से संबंधित है? तो पल्लव वंश से ये मंदिर संबंधित है। अब इसको किस राजा ने बनाया था ये भी पूछा जा सकता है, तो आप लोग बता सकते हैं महाबलीपुरम मंदिर जो है वो पल्लव वंश से संबंधित है, तो पल्लव वंश का कौन सा राजा ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था? तो आप लोग याद रखिएगा कौन से राजा थे, तो वो नरसिंहावर नरसिंहा वर्मन, ठीक है, नरसिंहा वर्मन ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है। अब एक क्वेश्चन और पूछ लिया जाता है आपसे, क्या पूछा जाता है कि आपसे ये पूछ लिया जाता है कि इसकी राजधानी कहाँ है, बता सकते हैं आप लोग? पल्लव वंश की जो राजधानी है वो क्या थी, जल्दी से बताइए। पल्लव वंश जो है इनकी राजधानी क्या थी, तो आपको याद रखना है क्या थी, तो कांचीपुरम थी, ठीक है, कांचीपुरम। ये पूछा जा सकता है कि पल्लव वंश की जो राजधानी है वो कहाँ थी, तो कांचीपुरम में थी। चलिए बढ़ते हैं और यहाँ से गुप्त वंश की बात कर लेते हैं। तो गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे, तो श्रीगुप्त थे, ये आप लोग को बताने का जरूरत नहीं है, बहुत ही वीवीआई है, ये चीज़ पूछ लिया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब ये दो वंश जो है ना गाइज, ये इतना मतलब क्या बोलते हैं इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखिए next question, joint sitting of both houses of parliament who does the head, यानी संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के शीर्ष कौन करता है? पहला ऑप्शन है लोकसभा अध्यक्ष, दूसरा ऑप्शन है राज्यसभा का सभापति, तीसरा ऑप्शन है भारत का उपराष्ट्रपति, चौथा ऑप्शन है भारत का राष्ट्रपति। जल्दी से सभी विद्यार्थी इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की शीर्ष कौन करता है?
जल्दी से बताइए, संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? यहाँ पर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि संसद के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है जी? तो वेरी गुड, कौन करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष करता है, ठीक है। लोकसभा अध्यक्ष जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए, आपको एक चीज़ याद रखना होगा कि संविधान के अनुसार भारत की संसद के तीन अंग होते हैं। कौन कौन सा? लोकसभा होता है, ठीक है, राज्यसभा होता है और राष्ट्रपति होता है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ से लोकसभा को हम लोग निम्न सदन कहते हैं, ठीक है, और राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है। तो कभी-कभी क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि उच्च सदन से हम लोग किसको जानते हैं, तो राज्यसभा को जानते हैं, ठीक है। तो आप लोग याद रखना, उच्च सदन जो है राज्यसभा को कहा जाता है, निम्न सदन जो है लोकसभा को कहा जाता है। अब कभी-कभी ये क्वेश्चंस आपको याद रखना होगा, ठीक है, कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि लोकसभा एवं राज्यसभा की संयुक्त अधिवेशन जो है किसके द्वारा बुलाए जाते हैं, तो राष्ट्रपति के द्वारा बुलाए जाते हैं, ठीक है। और बुलाए भी राष्ट्रपति के द्वारा, मतलब राष्ट्रपति के द्वारा ही बुलाया जाता है, लेकिन स्थगित जो है वो राष्ट्रपति के ही द्वारा होगा, ठीक है। यानी लोकसभा एवं राज्यसभा का जब संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाएगा तो किसके द्वारा बुलाया जाएगा, तो राष्ट्रपति के द्वारा बुलाया जाएगा। और स्थगित भी किया जाएगा तो किसके द्वारा किया जाएगा, तो राष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया। बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the southern most point of India, यानी भारत का दक्षिणतम बिंदु है कौन सा है? इंदिरा पॉइंट है, कैप कुमोरिन है, पल्लव पॉइंट है, उत्तरी पॉइंट है। जल्दी से सभी विद्यार्थी इस क्वेश्चन का आंसर करें। भारत का दक्षिणतम पॉइंट कौन सा है, दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, जल्दी से बताइए। तो वेरी गुड, यानी जिन भी स्टूडेंट ने आंसर ऑप्शन ए दिया है इंदिरा पॉइंट, वो सही है। तो हमेशा याद रखना भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है वो इंदिरा पॉइंट है, जो कि कहाँ है, निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। गाइस पहले इसका नाम क्या था, पिग मिलियन पॉइंट, ठीक है। पहले इसका जो नाम था वो क्या था, पिग मिलियन पॉइंट। तो ये भी पूछा जा सकता है कि दक्षिणतम बिंदु जिसको हम लोग इंदिरा पॉइंट बोलते हैं, पहले उसका नाम क्या था, तो पिग मिलियन पॉइंट था, ठीक है। अब ये तो दक्षिणतम बिंदु के बारे में आप लोग तो जानते थे, लेकिन अब यहाँ से ये भी पूछा जा सकता है कि भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है, बताइए उत्तरी बिंदु कौन सा है, ये भी आपको याद होना चाहिए। भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है, तो जी हमेशा याद रखना इंदिरा काल, इंदिरा कॉल, ठीक है। इसको हम लोग भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कहते हैं, ठीक है। ये कहाँ है, तो ये जम्मू एंड कश्मीर राज्य में है। चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि वीडियो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। चलिए गाइस देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which time Bengal was partitioned, यानी बंगाल का विभाजन जो है किसके समय में हुआ, ठीक है। पहला ऑप्शन है लॉर्ड कर्जन, दूसरा ऑप्शन है लॉर्ड क्लाइव, तीसरा ऑप्शन है लॉर्ड कॉर्नवालिस, चौथा ऑप्शन है लॉर्ड मैकाले। जल्दी से सभी विद्यार्थी इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, इस पर स्टार लगा लीजिएगा। मैं आपको बता रहा हूँ ये क्यों इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बताऊंगा, पहले आप लोग इसका आंसर दीजिए। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है, पहले आप लोग इसका आंसर दीजिए, फिर मैं आपको बताऊंगा कि वो क्वेश्चंस क्या पूछ लिया जाता है आपके एग्जाम्स में। बंगाल का विभाजन जो है किसके समय में हुआ? वेरी गुड, किसके समय में हुआ था? तो लॉर्ड कर्जन, है ना। तो ऑप्शन ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए ये पूछता है कि बंगाल का विभाजन जो है वो कब हुआ, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो बंगाल का विभाजन जो है वो तो आपको मालूम है ना किसके समय में हुआ, तो लॉर्ड कर्जन के। लेकिन ये भी पूछ लेता है कि बंगाल का विभाजन जो है वो कब हुआ, तो आप लोग को याद रखना है 20 जुलाई 1905 में, ठीक है। यानी लॉर्ड कर्जन ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की। चलिए अब यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछ लेता है बंगाल से रिलेटेड कि बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? जल्दी से सभी विद्यार्थी बताएंगे, बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था जी? बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? ठीक है, यहाँ पर पहला कर लो, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? जल्दी से बताइए, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो वेरी गुड, कौन था? तो वॉरेन हेस्टिंग, ठीक है, वॉरेन हेस्टिंग जो थे वो बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे। अब बात करें हम लोग लॉर्ड क्लाइव के बारे में, तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारत में नियुक्त होने वाले प्रथम गवर्नर थे। और भारत में अंग्रेजी शासन का जन्मदाता किसको माना जाता है? तो लॉर्ड क्लाइव को, ठीक है। क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि भारत में अंग्रेजी शासन का जन्मदाता किसको माना जाता है, तो आप लोग याद रखना लॉर्ड क्लाइव को। चलिए अब एक क्वेश्चन मैं आप सबसे पूछता हूँ कि भारत में स्थायी प्रणाली की शुरुआत किसने की? जल्दी से बताइए, भारत में स्थायी प्रणाली की शुरुआत किसने की? चलिए दो ऑप्शन देता हूँ, लॉर्ड कॉर्नवालिस, दूसरा ऑप्शन है लॉर्ड मैकाले। जल्दी से बताइए भारत में स्थायी प्रणाली की शुरुआत किसने की? भारत में स्थायी प्रणाली की शुरुआत किसने की? तो वेरी गुड, किसने की? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की। और भारत में सिविल सेवा का जनक किसे माना जाता है, ये भी आपको बताना है। जल्दी से बताइए, भारत में सिविल सेवा का जनक जो है किसे माना जाता है? भारत में सिविल सेवा का जनक के रूप में हम लोग किसको जानते हैं? तो वेरी गुड, किसको जानते हैं? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को ही हम लोग जानते हैं। चलिए अब वायसराय और गवर्नर से रिलेटेड एक दो क्वेश्चंस पूछ ले जाते हैं, तो मैं कुछ क्वेश्चन जो है आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि आप लोग रेडी हो? If you are ready then comment in yes. अगर आप लोग रेडी हो तो मैं क्वेश्चंस पूछूं, क्योंकि गवर्नर जनरल से जो है क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछ ले जाते हैं, बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज भी होते हैं, ठीक है। तो जल्दी से आप सभी को बताना है, मैं क्वेश्चंस पूछ रहा हूँ। क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के बाद भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? चलिए लिख देता हूँ, स्वतंत्रता के बाद भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्रता के बाद भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? जल्दी से बताइए, आज मैं आप लोग का कंफ्यूजन दूर कर दूंगा। बहुत से स्टूडेंट गवर्नर जनरल वायसराय में कंफ्यूजन, कंफ्यूज हो जाते हैं, तो मैं इस वीडियो में आपका कंफ्यूजन दूर करने का कोशिश करूंगा। मैं प्रत्येक क्वेश्चंस को बताऊंगा, ठीक है। देखिए गाइज वीडियो जो है थोड़ा लंबी हो सकती है, बट आप लोग को यहाँ पर सीखने को बहुत कुछ मिल जाएगा, ये मैं गारंटी दे देता हूँ, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग बताइए, स्वतंत्रता के बाद भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो वेरी गुड, कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है, ये याद रखना, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि स्वतंत्रता के बाद भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन थे। अब क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ लेता है आपसे, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय व अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? देखिए यहाँ पर क्या लॉजिक है, इस क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा। क्वेश्चन है स्वतंत्रता यानी सॉरी स्वतंत्र भारत के, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय, ठीक है, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय व अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? जल्दी से बताइए, अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? फिर से मैं क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय व अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? देखिए यहाँ पर भारतीय लगा है, ठीक है, तो आपको ये भी चीज़ नोट करना है, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय व अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो आपको याद रखना है चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी, ठीक है, चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी, जिन्होंने ये आंसर दिया है वो सही है, ठीक है। तो आप लोग याद रखना, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय व अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी थे। चलिए अब जल्दी से बताइए तो एक क्वेश्चन और, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? जल्दी से बताइए, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो कौन था जी? तो लॉर्ड कैनिंग, ठीक है, ये भी चीज़ आपको याद रखना है, पूछ लिया जाता है, ठीक है। भारत का जो, भारत का प्रथम वायसराय था कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। चलिए बढ़े हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन आप लोग इतना ही याद कर लेना, वायसराय और गवर्नर जनरल से रिलेटेड ये पूछ लिए जाते हैं। चलिए चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से, what is the electrode attach to the minus pole of the battery, है ना, यानी बैटरी के ऋण ध्रुव से जुड़े हुए इलेक्ट्रोड को क्या कहा जाता है? पहला ऑप्शन है कैथोड, दूसरा ऑप्शन है इलेक्ट्रोप्लेट, चौथा तीसरा ऑप्शन है आयतन, चौथा ऑप्शन है एनोड। यानी बैटरी के ऋण ध्रुव से जुड़े हुए, यहाँ पर इलेक्ट्रोड ना देकर आपको जस्ते की छड़ भी दे सकता था, तो आप लोग कंफ्यूज मत होना। क्वेश्चन फिर से रीड कर देता हूँ मैं। क्वेश्चन है बैटरी के ऋण ध्रुव से जुड़े हुए जस्ते की छड़ को क्या कहा जाता है? जल्दी से बताइए, बैटरी के ऋण ध्रुव से जुड़े हुए जस्ते की छड़ को क्या कहा जाता है? वेरी गुड, यानी जिन भी विद्यार्थी ने आंसर ऑप्शन ए दिया है सही है, तो क्या कहा जाता है? कैथोड कहा जाता है, ठीक है। अब यदि क्वेश्चन इस तरह से पूछता कि बैटरी के, चलिए बताइए क्वेश्चन, बैटरी के धन ध्रुव से, बैटरी के धन ध्रुव से जुड़े हुए कार्बन की छड़ को क्या कहा जाता है? जल्दी से बताइए। अगर क्वेश्चन आपसे इस तरह पूछा जाए कि बैटरी के धन ध्रुव से जुड़े हुए कार्बन की छड़ को क्या कहा जाता है, तो आप लोग क्या बोलिएगा, क्या कहा जाता है जी? तो उसको एनोड कहा जाता है, ठीक है। ये कैथोड और एनोड का अंतर है, आप लोग याद कर लेना, ये पूछा जा सकता है आपके एग्जाम्स में। चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ गाइज। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तड़ित चालक की खोज की थी किसने की थी? यानी the lightning driver was discovered, बताइए किसने की थी? पहला ऑप्शन है ग्राहम बेल, दूसरा ऑप्शन है लॉर्ड लिस्टर, तीसरा ऑप्शन है बेंजामिन फ्रैंकलिन, चौथा ऑप्शन है आइंस्टीन। जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से सभी विद्यार्थी को बताना है। तो वेरी गुड, यानी जिन भी विद्यार्थी ने आंसर ऑप्शन सी दिया है वो सही है। तो किसने किया है तड़ित चालक की खोज? तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने, ठीक है। अब यहाँ से अगर आपसे पूछे टेलीफोन, टेलीफोन के आविष्कारक कौन थे, जल्दी से बताइए। तो टेलीफोन के आविष्कारक कौन थे? टेलीफोन के जन्मदाता कौन थे या टेलीफोन के आविष्कारक कौन थे? तो कौन थे? तो ग्राहम बेल थे, ठीक है। आपको ये चीज़ याद रखना है, वेरी गुड। अगर आपसे पूछा जाए बिजली के आविष्कारक कौन थे, तो आपको ये भी याद रखना है, वो भी बेंजामिन फ्रैंकलिन ही थे, ठीक है। बिजली का आविष्कार भी जो है इन्होंने ही किया था। अब यहाँ से अल्बर्ट आइंस्टीन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है, ठीक है। यानी अल्बर्ट आइंस्टीन से कुछ महत्वपूर्ण खोज है, इन्होंने महत्वपूर्ण कुछ खोजें की हैं, तो आप लोग को ये याद रखना है। पहला पूछ लेता है सापेक्षतावाद सिद्धांत, ठीक है। डायरेक्टली एग्जाम्स में देखने को मिल जाएगा ये क्वेश्चन कि सापेक्षतावाद सिद्धांत जो है वो किसने दिया, ठीक है। तो आपको बताना है किसने दिया, तो आइंस्टीन ने दिया, ठीक है। सापेक्षतावाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया, किसने दिया, तो अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया। कब दिया ये बताइए, ये बताइए मुझे कब दिया इन्होंने सापेक्षतावाद का सिद्धांत अल्बर्ट आइंस्टीन ने कब दिया। चलिए ऑप्शन देता हूँ, पहला ऑप्शन है 1905, दूसरा ऑप्शन है 1906। जल्दी से बता दीजिए प्यारे बच्चों, सापेक्षतावाद का सिद्धांत अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कब दिया? तो वेरी गुड, 1905 ईस्वी में दिया, ठीक है। और एक फेवरेट इक्वेशन है इनका, ई बराबर एम सी स्क्वायर, ठीक है। तो ये जो है इक्वेशन भी डायरेक्टली देकर पूछ लेता है किसके द्वारा दिया गया है, तो ये भी जो है आइंस्टीन के द्वारा दिया गया है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इन्होंने द्रव्यमान ऊर्जा के लिए यह सूत्र दिया था, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखना, इन्होंने मास एनर्जी के लिए इस फॉर्मूले का यूज किया था, समझ में आ गया ना। और एक पूछ लेता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, जल्दी से बताइए ये किसकी, ये इसका खोज कौन किया, यानी क्वेश्चन है फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की खोज किसने की, फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव का खोज, फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की खोज किसने की, जल्दी से बता दीजिए प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन का आंसर।
फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की खोज किसने की? तो वेरी गुड, किसने की? तो अल्बर्ट आइंस्टीन ने ही किया था, ठीक है। तो यहाँ से इतने सारे क्वेश्चंस हम लोगों ने देख लिए, तो आप लोग इसको याद भी रखना, ठीक है, वीडियो देखने से नहीं होगा, आप लोग इसको अच्छे से नोट कर लो, ये पूछा जा सकता है क्वेश्चन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जितने भी साइंटिस्ट हैं, जितने भी हैं सब साइंटिस्ट के नाम है, ठीक है, और साइंटिस्ट से रिलेटेड एक दो क्वेश्चंस पूछ लेता है कि किसने किस चीज़ का खोज किया, किसने किस चीज़ का आविष्कार किया, तो ये सब क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tesla is a magnetic unit, यानी टेस्ला चुंबकीय डैश का यूनिट है। क्वेश्चन इस तरह से आप लोग इसको सही कर लीजिए, ठीक है। फिर से मैं बता देता हूँ, टेस्ला जो है वो चुंबकीय डैश का यूनिट है। बताइए, चुंबकीय प्रवाह का यूनिट है, चुंबकीय प्रेरण का यूनिट है, या चुंबकीय संवेग का यूनिट है, या चुंबकीय क्षेत्र का यूनिट है। जल्दी से सभी विद्यार्थी को इस क्वेश्चन का आंसर करना है। बहुत ही वीवीआई पे स्टार लगा लीजिए आप लोग, ये क्वेश्चन बहुत ही वीवीआई है, तो जल्दी से बता दीजिए टेस्ला जो है किसका सही मात्रक है जी? तो वेरी गुड, किसका है? तो चुंबकीय क्षेत्र, यानी ऑप्शन डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए टेस्ला जो है वो चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक है, और चुंबकीय क्षेत्र का एक और एसआई मात्रक होता है, वो क्या होता है? तो weber by metre square, weber by metre square होता है। और अगर मैं बात करूं चुंबकीय क्षेत्र की, तो आप लोग एक चीज़ बताइए, तो चुंबकीय क्षेत्र जो है वो कौन सी राशि है? जल्दी से सभी विद्यार्थी बताएंगे, चुंबकीय राशि है, ये स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी है, अदिश राशि है या सदिश राशि है? जल्दी से बताइए, चुंबकीय क्षेत्र जो है वो कौन सी राशि है, कौन सी क्वांटिटी है? तो कौन सी क्वांटिटी है जी, जल्दी से बताइए। तो वेरी गुड, हमेशा याद रखना है स्केलर क्वांटिटी है, यानी अदिश राशि है, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र जो है स्केलर क्वांटिटी है, यानी अदिश राशि है। अभी आपके एग्जाम्स में इसका डायमेंशन भी पूछ लिया जाता है, यानी चुंबकीय क्षेत्र का विमा यानी डायमेंशन भी पूछ लिया जाता है, तो आप लोग इसको भी याद कर लेना। क्या होता है? तो m का पावर वन, एल नॉट, टी का पावर माइनस टू, ठीक है, और ए का पावर माइनस वन, ठीक है। ये चुंबकीय क्षेत्र का डायमेंशन यानी विमा हो गया। चलिए बढ़ते हैं। अच्छा यहाँ से देखिए एक चीज़ और पूछ लेता है आपसे, प्रेरकत्व, प्रेरकत्व इसको क्या बोलते हैं? इसको इंडक इंडक्टेंस बोलते हैं इंग्लिश वाले, ठीक है, यानी इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इंडक्टेंस बोलते हैं। इसका ऐसा ही मात्रा क्या होता है? तो इसका ऐसा ही मात्रा होता है हेनरी, ठीक है, इसको याद कर लेना आप लोग, वीवीआई है। प्रेरकत्व जिसको इंडक्टेंस बोलते हैं, इसका ऐसा ही मात्रा क्या होता है? हेनरी होता है। और कभी-कभी तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य यानी इसका ऐसा ही मात्रक पूछ लेता है, तरंग दैर्ध्य का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? तो एंगस्ट्रम होता है, ठीक है, एंगस्ट्रम। थोड़ा लिखने में दिक्कत हो रहा है, आप लोग मैं जो बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। यानी क्वेश्चन पूछ लेता है तरंग दैर्ध्य, ठीक है, तरंग दैर्ध्य का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? तो एंगस्ट्रम होता है, ठीक है, एंगस्ट्रम। तो आप लोग इसको याद कर लेना। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ।
चलिए गाइज नेक्स्ट क्वेश्चंस बताइए तो, what is the example of the speed of wheels of a bullock cart while walking on the road, यानी सड़क पर चलते समय किसी बैलगाड़ी के पहियों की गति किसका उदाहरण है? बताइए। दोलनी और घूर्णी गति, दोलनी और स्थानांतरीय गति, स्थानांतरीय और घूर्णी गति, या केवल स्थानांतरीय गति। जल्दी से सभी विद्यार्थी इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे, जल्दी से आंसर कीजिए जी। सड़क पर चलते समय किसी बैलगाड़ी के पहियों की गति किसका उदाहरण है? तो वेरी गुड, यानी जिन भी विद्यार्थी ने आंसर यदि ऑप्शन सी दिया है वो सही है। तो ये किसका उदाहरण है? तो स्थानांतरीय और घूर्णी गति का ये उदाहरण है, ठीक है। देखिए गति जो है बेसिकली वो चार प्रकार की होती है। मैकेनिकल पद्धति में जो गति है वो चार प्रकार की होती है। कौन कौन सी होती है? घूर्णन गति होती है, घूर्णन गति, ठीक है। दूसरा जो है वो रेखीय गति, ठीक है। तीसरा जो है आदान प्रदान गति, और चौथा जो है वो क्या है? दोलन गति, ठीक है। फिर से मैं बता देता हूँ, मैकेनिकल पद्धति में गति जो है चार प्रकार की होती है। कौन सी? घूर्णन गति हो गया, रेखीय गति हो गया, आदान प्रदान गति हो गया और दोलन गति हो गया, ठीक है। अब घूर्णन गति जो है ना मुख्यतः एक वृत्त के चारों ओर घूमती है, जैसे पहिए का घूमना इसका एक उदाहरण है। जब पहिया घूमता है तो उस समय स्थानांतरित गति जो है वृत्तीय गति में बदल जाती है, और इसी कारण जो है बैलगाड़ी के पहियों किसके उदाहरण है? तो स्थानांतरीय और घूर्णी गति दोनों के उदाहरण है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, where does the iron rust very quickly, यानी लोहे में बहुत शीघ्र जंग कहाँ लगती है? वर्षा के जल में, समुद्री के जल में, आशुत जल में या नदी के जल में? जल्दी से सभी विद्यार्थी इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे, जल्दी से। तो वेरी गुड, देखिए इसका जो राइट आंसर होगा, यानी जिन भी विद्यार्थी ने ऑप्शन बी आंसर किया है वो सही है, तो समुद्र के जल में, ठीक है। अब देखिए जंग लगने को तो शुद्ध जल से भी लोहा, लोहे में जंग लग सकता है, शुद्ध जल से भी लोहे में जंग लग सकता है, लेकिन समुद्री जल जो होता है ना वो एक अच्छा चालक होता है और यहाँ पर विद्युत अपघटक की अभिक्रिया भी काफ़ी होती है, ठीक है। इसीलिए जो है लोहे में बहुत शीघ्र यानी बहुत ही जल्दी से जंग लग जाती है समुद्री जल में, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए लोहे में, लोहे में जंग लगने का मुख्य कारण क्या है? तो लोहे का ऑक्सीजन और वायु की नमी के साथ संपर्क में आ जाना, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि लोहे को, लोहे को जंग लगने से हम लोग बचा सकते हैं, तो कैसे बचा सकते हैं? सबको मालूम है लोहे में पेंट करके। लेकिन एक क्वेश्चन और भी पूछ लिया जाता है आपसे, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किस विधि द्वारा लोहे को जंग लगने से, यानी किस विधि द्वारा लोहे को जंग से बचाने के लिए उस पर धातु की एक पतली सी कोटिंग किया जाता है और उसे क्या कहा जाता है, बताइए।
सभी विद्यार्थी बताएंगे। क्वेश्चन में आपसे पूछा किस विधि द्वारा लोहे को जंग से बचाने के लिए उस पर धातु की एक पतली परत की कोटिंग किया जाता है, उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं जी? तो वेरी गुड, क्या कहते हैं? तो गैल्वेनाइजेशन, जिसको गैल्वेनीकरण भी बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, गैल्वेनीकरण। ओके गाइज, आज की क्लास में बस इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर कर देना, लाइक कर देना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।